दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से एक बिल्कुल ही लेटेस्ट वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम रिएक्ट करने वाले हैं ड्रामा tere bin के एपिसोड 22 के पार्ट 2 के ऊपर। ठीक है, पार्ट 1 पहले ही हम अपलोड कर चुके हैं, जिन्होंने भी नहीं देखा जाकर आप लोग चेकआउट कर सकते हो। हम इसे one of the best episode कह सकते हैं। ठीक है, बहुत ही प्यारी प्यारी चीज़ें इसमें दिखाई गई थी जो कि नॉर्मली ऐसी चीज़ें नहीं दिखाई जाती। काफ़ी अलग अलग सा लग रहा था सभी के एक्सप्रेशंस। ठीक है, सिर्फ हया सेम लग रही थी, बाकी murtasim और MEERAB के एक्सप्रेशंस काफ़ी डिफरेंट थे। ऐसी डायनेमिक्स उन दोनों के बीच में पहले देखी नहीं है। ठीक है, एक्साइटेड हूँ मैं आज के इस पार्ट के लिए। आधा एपिसोड हमने कवर कर लिया था, शायद 20 मिनट हमने देख लिया था। आज उससे आगे हम कंटिन्यू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोग सब्सक्राइब कर दें चैनल को, ऐसी प्यार और सपोर्ट आप लोग बनाए रखें। हमारे चैनल पर रेगुलरली वीडियोस आ जाती हैं, जितने भी नए व्यूअर्स हैं जाकर आप लोग चेकआउट कर सकते हो कि हमारे चैनल पर क्या चीज़ें अपलोड हो रही हैं आजकल। अगर आप लोग उन चीज़ों में इंटरेस्टेड हो तो आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हो। सभी चीज़ों को साइड पर रखते हैं, हम एपिसोड 22 पे चलते हैं, इसे देखते हैं और इसके बारे में बात करते हैं। ओके ओके ओके,
murtasim, अब ये क्या है?
बस तुम्हारी बदौलत।
मेरी बदौलत? तो तुम्हें किसने कहा था बाहर खड़े रहो?
तुम जो खड़ी हुई थी वहां पे।
तो मुझे कोई खा थोड़ी रहा था।
बीवी हो मेरी, जिम्मेदारी हो।
क्या किया जाए तुम्हारा, अब कैसे ठीक हो गए? ये लो।
अब जुशांदा बना दो प्लीज।
क्या
क्या कर दो?
जुशांदा।
murtasim, एक तो इस वक्त मैं बिल्कुल भी किचन में जाकर जुशांदा नहीं बना सकती, इसलिए क्योंकि मुझे नहीं पता क्या चीज कहाँ रखी हुई है।
वो क्या होता है भाई? माँ पे कम होगी। हाँ,
बाहर सर्दी थी, तुम और murtasim भी लॉन में थे, मुझे लगा इसकी ज़रूरत होगी।
एक मिनट, तुम्हें कैसे पता कि इसको ठंड लगी हुई है?
जिंदगी भर का साथ है, murtasim को कब किस चीज़ की ज़रूरत होती है मुझे पता है।
अरे बहुत बढ़िया यार, कमाल कर दिया।
वैसे तो ये चीज़ें बीवी को मालूम होनी चाहिए।
तो मुझे मालूम है इसको किस चीज की जरूरत है। तुम जाओ, ये कप पकड़ो और जाओ यहाँ से।
डायनेमिक चेंज हो गई ना यार। अब MEERAB चाह रही है कि उसकी इन्वॉल्वमेंट ना हो हमारे बीच,
देखा है तुमने, हर चीज पे नजर रखती है तुम्हारी।
कम से कम उसे ये तो पता है कि मुझे किस वक्त क्या चाहिए।
अब होगी जेलेसी।
बहुत प्यार आ रहा है अपनी हया पे।
बीवी को पता होना चाहिए कि शौहर को किस वक्त क्या चाहिए। लेकिन खैर, तुम तो मुझे शौहर मानती नहीं हो, लेकिन एटलीस्ट इंसान तो समझो।
हो रहा है, एहसास हो रहा है ना कि मुझे क्यों नहीं पता है। नेक्स्ट लेवल है यार। साइको साइको, ऐसे प्यार करने वालों से अच्छा है कोई प्यार ही ना करे यार।
जैसे मैं जल रही हूँ, एक दिन तुम भी वैसे ही जलोगी।
अच्छा समझ गया। अरे ये मुझे भूतनी जैसी वाइब क्यों दे रही है आज? रात भर घर में ऐसे घूम रही है ना।
दुपट्टे के नीचे कुछ नहीं दिख रहा। <laughs> अरे क्यूट यार, अब ये बनाने आ गई ना। murtasim अपना शॉल लेके आ गए हैं।
मुझे डरा दिया तुमने।
किसने कहा था इस वक्त यहाँ आओ अकेले?
कांदा भी तो बनाना है।
बड़ी फिक्र हो रही है मेरी।
फिक्र नहीं हो रही, अपनी इज्जत की फिक्र है मुझे। वरना माँ बेगम कहेंगी कि मेरे बेटे को जो शानदार नहीं बना के दिया उसका ख्याल नहीं रखा।
बना लोगी? आसार तो नहीं लग रहे दूर दूर तक।
<laughs>
जाओ जाके अपनी फेवरेट हया के हाथ का बना हुआ जुशांदा पी लो ना।
जुशांदा
मैं तो पी लूं, लेकिन फिर तुम मेरा खून पी जाओ।
अगर एक मिनट और खड़े रहे तो वाकई तुम्हारा खून पी जाऊंगी। हाँ वो बताओ, शहद या शक्कर?
हाँ सही, सिक्स सिप ले लेना।
<laughs> आजकल बहुत ज्यादा हो रहा है यार। MEERAB भी हैरान है, ये क्या चल रहा है और ये कर क्या रही है यार? किस कबाड़ खाने में बैठ गई? काश ये पकड़ी जाए ये काम करते करते। तावीज, पसीना देखो कितना आ रहा है। पागल है यार, है ना पागल?
ये रोज तुझे जलानी है कि मेरे मुवक्किल MEERAB के पीछे लग जाएंगे और उसे इतना डराएंगे, इतना डराएंगे कि वो खुद ही डर के ये घर और murtasim को छोड़कर चली जाएगी।
सच में ऐसा होगा क्या? ये तो कोई इंसान था यार, सफेद बालों वाला। यार मुझे नफरत है यार, यार क्या करते हैं यार।
कौन है?
अचानक से ये हॉरर शो में कन्वर्ट हो गया।
murtasim अगर ये तुम हो तो बहुत फजूल मजाक। कौन है यहाँ?
MEERAB, क्या हुआ?
यहाँ कोई था?
हाँ यहाँ तुम हो।
नहीं, मैं, मेरे अलावा कोई था, मैंने महसूस किया।
तुम्हारा वहम है, मैं तुम्हें ढूंढता हुआ यहाँ आया।
मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था कुछ ऐसा होगा। हया का कुछ करना पड़ेगा।
कोई वाली जमीन का क्या हुआ?
अब वो जमीन murtasim खान की है।
ऐसे कैसे हो सकता है राणा साहब? वो मेरी जमीन है, मेरा हक है।
अगर murtasim खान माफीनामे पे दस्तखत नहीं करता ना तो सारी जिंदगी जेल में चक्की पीसता रहता।
तो पीसने देता मुझे।
ऐसा भी कोई पागल हो सकता है क्या? हो सकता है कोई ऐसा पागल?
murtasim खान ने तुम्हें जेल से रिहाई दिलवाकर बहुत बड़ा एहसान किया है मुझ पर। तुमने उसकी बीवी को अगवा किया, उसने मुझे अपने घर आने दिया। मैंने दोस्ती का हाथ बढ़ाया तो हाथ थाम लिया उसने। मैं इस दोस्ती को दुश्मनी में नहीं बदल सकता।
ये हुई ना बात यार,
जुबान दी है मैंने उसे, हमारी तरफ से कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए।
जैसे तुम्हारे अब्बा कहते हैं वैसे करो, ये तुम्हारे लिए भी बेहतर है और हम सब के लिए भी।
तो अब आप मुझे बताएंगे कि क्या रवैया होना चाहिए और क्या नहीं।
बहुत बदतमीज है ना,
अपने काम से काम रखें।
बदतमीज है ना।
ऊपर की मंजिल में कुछ देखा तुमने?
क्या बीबी जी?
किसी के पाँव के निशान, घर में कुछ चीज गुम हुई है,
नहीं बीबी जी, कुछ भी गुम नहीं हुआ। क्यों, किसी को देखा क्या आपने?
कोई ऊपर चल रहा था।
अब हया को लगेगा वाह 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 काम हो रहा है, काम हो रहा है।
कोई नहीं, हो सकता है वहम हो।
कह रही थी कि रात को कोई आया था, वो कह रही थी कि कोई, या फिर मेरा वहम था।
हंस देखो कैसे रही है, मनहूस। खत्म एपिसोड। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर एपिसोड 22 खत्म होता है। जो हमने इसमें देखा है ना, कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता कि आगे क्या चीज़ होने वाली है। मैंने कभी नहीं सोचा था कि इसमें कुछ ऐसा ब्लैक मैजिक, भूत, इस तरीके की चीज़ें आएंगी, ठीक है। इस तरीके का इसमें कुछ शिफ्ट आएगा, टर्न आएगा ड्रामा में, ठीक है। अब मुझे लगता है एक दो एपिसोड तक ये चीज़ चलती रहेगी, MEERAB डरेगी, murtasim उसका ख्याल रखेगा और हया डिसअपॉइंट हो जाएगी, MEERAB कहीं नहीं जाने वाली, ऐसा मुझे लग रहा है। लेकिन मलिक मुख्तार का ये जो चेहरा दिखाया है ना, अगर ये चाहते तो मतलब वो गए थे अब, ठीक है, उन्हें बुला भी सकते थे, लेकिन उन्हें फिर से दिखाने का मतलब मुझे लग रहा है कि आगे उनकी और भी उनकी तरफ से कुछ परेशानियां आने वाली है, ठीक है। मलिक मुख्तार की तरफ से वो और भी कुछ बड़ा लेकर आ सकता है फ्यूचर में, ठीक है। कुछ तो वो करेगा, कुछ बहुत ही बड़ा वो करने वाला है। अगर हाल फिलहाल ना करे तो इसके बहुत सारे एपिसोड्स हैं, एंड तक आते आते वो कुछ तो कर ही देगा, क्योंकि उसके रवैये से मुझे ऐसा ही लग रहा था। तो दोस्तों ये एपिसोड भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया था। अगर हम फर्स्ट पार्ट के बारे में बात करें तो उसमें वो डिनर डेट थी, बहुत सारी चीज़ें प्यारी प्यारी थी, लेकिन इसमें फिर से कॉम्प्लिकेशंस। मैंने कहा था आपको कि ड्रामा है, अभी बहुत सारे एपिसोड्स पेंडिंग हैं, तो अच्छी चीज़ें दिखाई जाएंगी, फिर प्रॉब्लम्स आएंगी, फिर उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे, फिर से प्रॉब्लम्स आएंगी, अच्छी चीज़ें होंगी, तो ये चीज़ें चलती रहेंगी पूरा एंड तक, ठीक है। जो हम चाहते हैं कि अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाई जाएँ, तो अगर सिर्फ वो चीज़ें दिखाएँ तो फिर ड्रामा का कोई मतलब नहीं रहेगा। तो ये चीज़ें भी ज़रूरी हैं। वापस ड्रामा ट्रैक पर आ चुका है, ये भूत पिशाच की बातें फिर से वापस आ गई हैं और मलिक मुख्तार भी कुछ आगे करने वाला है। मतलब माँ बेगम इस बात में तो सही थी, ठीक है, कहीं कहीं चीज़ों में तो बड़ों का मान लेना चाहिए, मलिक मुख्तार को जेल से बाहर नहीं निकालना चाहिए था। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं आप लोगों से एपिसोड 23 के पार्ट 1 में। तब तक के लिए आप सब्सक्राइब कर दें चैनल को, मिलता हूं किसी और वीडियो में। बाय।